Bihar के सीवान, सारण और गोपालगंज जिलों में जहरीली शराब पीने से हुई मौतों के मामले में दो पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। इक्कीस लोगों की गिरफ्तारी की गई है, जिसमें सात महिलाएं भी शामिल हैं। अधिकारियों ने बीते रविवार 20 अक्टूबर को यह जानकारी दी। जानकारी के अनुसार तीन जिलों को मिलाकर अब तक कुल सैंतीस लोगों की जान जा चुकी है। इस पूरे मामले में मशरक थाने के प्रभारी और भगवानपुर चौकी पर तैनात एक अन्य पुलिस अधिकारी को उनके क्षेत्र अधिकार में संदिग्ध जहरीली शराब पीने से हुई मौतों के मामले में कर्तव्य में लापरवाही के लिए निलंबित कर दिया गया है। सारण रेंज के पुलिस उप महानिरीक्षक डीआईजी नीलेश कुमार ने पीटीआई को बताया कि सीवान और सारण जिलों के प्रशासन ने घटना के बाद मगहर, औरिया और इब्राहिमपुर क्षेत्रों के तीन चौकीदारों को पहले ही निलंबित कर दिया है। जहरीली शराब से सबसे अधिक सीवान में मौत हुई है। 16 अक्टूबर से अब तक सीवान जिले की मगहर, औरैया पंचायतों में 28 लोगों की जान जा चुकी है। वहीं सारण के मशरक थाना क्षेत्र अंतर्गत इब्राहिमपुर इलाके में सात लोगों की जान जा चुकी है। गोपालगंज में दो लोगों की मौत शराब पीने के कारण हुई है। इस तरह तीन जिलों में कुल सैंतीस लोगों की जान जा चुकी है। इस पूरे मामले में डीआईजी ने कहा, पुलिस ने शराब पीने से हुई मौतों के सिलसिले में इक्कीस अपराधियों, सीवान में तेरह, सारण में आठ को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से सात महिलाएं भी शामिल हैं, जो दोनों जिलों में अवैध शराब के निर्माण और आपूर्ति श्रृंखला का हिस्सा थी। हमने इन जिलों में अवैध शराब की आपूर्ति और निर्माण से जुड़े कई लाख रुपए के लेन देन का भी पता लगाया है और इस संबंध में महत्वपूर्ण डिजिटल साक्ष्य एकत्र किए गए हैं। वहीं उन्होंने आगे कहा कि सक्षम प्राधिकारी द्वारा धन शोधन अधिनियम के प्रावधानों के तहत आरोपियों के खिलाफ एक अलग मामला दर्ज किया जाएगा। तीन जिलों में संदिग्ध जहरीली शराब त्रासदी के तुरंत बाद पुलिस अपने अपने अधिकार क्षेत्र में तलाशी ले रही है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।